गाइस, जब आप youtube पर वीडियो बनाना स्टार्ट करते हो तो आपको youtube की पॉलिसीज़ के बारे में पता नहीं होता, monetization policy के बारे में नहीं पता होता, कम्युनिटी गाइडलाइंस के बारे में नहीं पता होता, आपको reuse पॉलिसी के बारे में नहीं पता होता। तो आज इस वीडियो में मैं आपको reuse पॉलिसी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इसको फॉलो नहीं करते हो तो अगर आपका चैनल मोनेटाइज भी है वो भी monetization से हटाया जा सकता है। तो क्या पॉलिसी है, क्या क्या इसके अंदर पॉइंट्स होते हैं, मैं हर एक बात को बड़ी सरल भाषा के अंदर और बारीकी से आपको समझाऊंगा कि क्या होता है। तो आप इस वीडियो पर बने रहें। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो लेकर हमेशा youtube पर हाजिर होता हूं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, reuse content होता क्या है? reuse का मतलब होता है कि एक ही चीज़ को बार-बार इस्तेमाल करना। देखो, पहले जब आज से सात आठ साल पहले, दस साल पहले ऐसी कोई भी youtube के ऊपर पॉलिसी नहीं थी। आप कोई भी वीडियो अगर अपलोड करते हो उसके अंदर एक यूनिकनेस होना चाहिए, उसमें आपकी खुद की एक वैल्यू ऐड होनी चाहिए। reuse का मतलब क्लियरली भाषा में है कि उस चीज़ को बार-बार इस्तेमाल करना। इसके अंदर कई पॉइंट्स होते हैं, मैं सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर से बताऊंगा कि क्या-क्या इसके अंदर होता है। पहला जो होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी इवेंट के अंदर गए या किसी भी किसी शादी के अंदर गए हो या फिर किसी भी आप किसी फंक्शन के अंदर चले गए, किसी थिएटर के अंदर चले गए और आपने अपने मोबाइल को लिया ऐसे और आपने एज it is video बना दी, या कोई भी सेलिब्रिटी आया है या कोई नेता आया है, आपने वीडियो को ऐसे शूट किया और अपलोड कर दिया। इस केस के अंदर क्या होता है कि बहुत से लोग उस जगह पर होंगे, सौ, दो सौ, तीन सौ लोग होंगे। अगर वही लोग भी उन चीज़ों को अपलोड करते हैं तो वो reuse पॉलिसी के अंडर आता है। अगर आपने उसके अंदर अपनी कोई भी वैल्यू ऐड नहीं की, आप देखो, आप लोग बोलोगे भाई न्यूज़ चैनल वाले भी तो एक ही जगह पे बहुत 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 सारे लोग जाते हैं, कोई भी दुर्घटना हो जाती है कहीं होती है तो वो सब लोग अपना कैमरा लेके चले जाते हैं। वो लोग भी अपना क्या कर रहे हैं, वो तो reuse कर रहे हैं, पर ऐसा नहीं होता। वो लोग क्या करते हैं, अपने बात करने के स्टाइल, अपने ढंग को वो अलग तरीके से करते हैं। उसके अंदर एंकर होता है, वो बताता है उन चीज़ों के बारे में। उनके अंदर क्या करते हैं, अपनी खुद की एक वैल्यू को ऐड करते हैं। अगर फॉर एग्जांपल आप किसी इवेंट के अंदर गए, बंदा कोई गा रहा है, आपने उसकी वीडियो को बनाई और आपने उस वीडियो को डायरेक्ट अपलोड कर दिया, उसके अंदर आपने अपनी कोई वैल्यू को ऐड नहीं किया, तो ये भी reuse पॉलिसी के अंडर आता है। क्योंकि ऐसे ही बहुत से लोग होंगे जिन्होंने उन वीडियो को अपलोड किया होगा, तो उसमें क्या होगा, reuse content के केस में आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। अगर मोनेटाइज है तो आपका नब्बे दिन के लिए आपका जो monetization है वो सस्पेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद फिर आपको फिर से अप्लाई करना पड़ेगा। और एक और चीज़ बताता हूँ, youtube कभी भी आपको उस चीज़ के बारे में नहीं बताएगा, कोई इंटीमेट नहीं करेगा, ना आपको वार्निंग देगा। आपको जैसे एक मेल आएगी और आपका monetization जो है वो हट जाएगा। तो आपने कभी भी ऐसा नहीं करना है। नेक्स्ट क्या होता है गाइज, लोगों ने बहुत सी youtube पर वीडियो बनाई है कि कॉपी पेस्ट करके आप लाखों रुपए कमाएं, कॉपी पेस्ट करके आप ये करें, किसी की वीडियो अपलोड करके आप लाखों रुपए कमा सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, कॉपी पेस्ट करने का भी एक तरीका होता है, एक ढंग होता है। फॉर एग्जाम्पल आप कार की वीडियो बनाते हो, कार पे क्या होता है कि महिंद्रा की, टाटा की, मर्सिडीज़, ऑडी, ये सब का ऑफिशियल इनके एक यूट्यूब चैनल होते हैं। ये क्या करते हैं, उन पे इंट्रो कर इंट्रो देते हैं। तो आप उन वीडियो को 10 सेकंड तक आप ले सकते हो, अपनी वीडियो में डाल सकते हो। उसके बाद क्या आपने अपनी वैल्यू ऐड करनी है। आपने फोटो डाउनलोड की, आपने क्या करना है, अपनी वॉइस ओवर की, या जैसे मैं बता रहा हूँ मैं किसी गाड़ी के बारे में बताना स्टार्ट कर दूँ और अपनी वैल्यू ऐड कर रहा हूँ, तो वो चैनल मोनेटाइज हो जाते हैं। पर अगर आप सोचो कि भाई मैंने वहाँ से वीडियो अपलोड की, वहाँ से डाउनलोड की और यहाँ अपलोड कर दी और मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। वो रीयूज पॉलिसी के अगेंस्ट आएगा, आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। और कभी भी किसी की फुल वीडियो तो अपने अपने चैनल पर डालनी ही नहीं है। और ये चीज़ें लॉन्ग वीडियो और शॉर्ट वीडियो दोनों पर अप्लाई होती है, तो जिस वजह से क्या आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक के बारे में, आपको monetization पॉलिसी के बारे में और रीयूज पॉलिसी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब लोग youtube पर आते हैं उनको इन चीज़ों के बारे में पता नहीं होता, वो गलती करते हैं और अपने चैनल को खो बैठते हैं। नेक्स्ट क्या होता है कि गाइस आ कुछ लोग क्या करते हैं, एक ही वीडियो को अपने अलग अलग चैनल्स पर अपलोड कर देते हैं। कुछ लोगों के पाँच छः चैनल होते हैं, वो क्या करेंगे, एक वीडियो बनाई, एक वीडियो बनाने के बाद उसने पाँच छः चैनल पर अपनी वीडियो को पोस्ट कर दिया। इस केस में भी क्या होता है कि रीयूज पॉलिसी के अगेंस्ट आता है, तो इसमें भी क्या होता है कि आपकी पहली वीडियो पे नहीं आएगा, पर सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ जो आपने अपलोड की होंगी उन पे reused content की आपको स्ट्राइक मिल सकती है या आपका चैनल बंद किया जा सकता है, नब्बे दिन के monetization हटाया जा सकता है। तो ऐसे आपने नहीं करना। कुछ लोग क्या करते हैं, सेम टाइटल को बार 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 पोस्ट कर देते हैं। जितनी वीडियो बना रहे हैं हर एक पे सेम टाइटल लगा रहे हैं, ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं, ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं, ऑनलाइन अर्निंग कैसे करें। तो इस कंडीशन में भी क्या होता है कि ये रीयूज पॉलिसी के अगेंस्ट आता है, ऐसा भी आपने नहीं करना है। कुछ लोग क्या करते हैं, एक ही थंबनेल को, एक ही टाइटल को बार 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 अपलोड करते हैं, ऐसा नहीं करना है। आपका जो चैनल है, आप अपने चैनल पे जो वीडियो बना रहे हो, आपकी हर एक वीडियो अलग होनी चाहिए, हर एक आपका थंबनेल अलग होना चाहिए, आपका टाइटल अलग होना चाहिए। आज के टाइम में बहुत से एआई टूल है, आप वहां जाके पता कर सकते हो। अगर आपको टाइटल लगाना नहीं आ रहा है तो आपको आप वहां से जाके पता कर सकते हो, भाई अगर मैं ऑनलाइन अर्निंग के बारे में बता रहा हूँ तो उसका टाइटल क्या होना चाहिए। आपको बहुत से एआई ऐसे टूल हैं जो आपको बता देंगे, जो आप लगा सकते हो, और आपके जो टाइटल हैं, जो आपके थंबनेल हैं, वो डिफरेंट्स होने चाहिए। और यही चीज़ आपकी लॉन्ग वीडियो पे और शॉर्ट वीडियो पे दोनों पे अप्लाई होता है, क्योंकि अगर आप ऐसी कोई भी गलती करते हो तो youtube आपको बिना इंटीमेट के आपकी जो चैनल है उसको सस्पेंड भी कर सकता है, आपके नब्बे दिन तक आपका जो जो monetization है वो भी डिसेबल हो सकता है। तो ऐसी गलती आपने नहीं करनी है। रीयूज जो कंटेंट है बड़ा ही एक सेंसिटिव एक पॉलिसी है जिसको जिसे लेके youtube बड़ा ही सख्त है, तो आपके इन चीज़ों को नहीं करना है। अगर आपने कोई किसी क्लिप लेनी भी है तो आप 10 सेकंड तक ले सकते हो और उस वीडियो को अपलोड कर सकते हो। उसके अंदर आपने अपनी खुद की वैल्यू को ऐड करना है। जब तक आप अपनी वैल्यू को ऐड नहीं करोगे तब तक आप उस reuse content से नहीं बच सकते, आप उसके अगेंस्ट आओगे और एक ना एक दिन आप अपने चैनल से हाथ धो बैठोगे। I hope guys आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा जो reuse content policy है वो क्या है, किन किन बातों का आपने ध्यान रखना है। फिर भी अगर आपको बात, कोई बात समझ ना आई हो, अगर आप मुझसे बातचीत करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरी Instagram आईडी है, आप वहां जाके मुझे फॉलो कर लीजिए। आपका कोई भी क्वेश्चन होगा आप मुझे डीएम कीजिए, मैं आप हर एक बात का क्विकली रिप्लाई करूंगा। और ऐसे ही प्यार सपोर्ट करते रहिए। Thank you guys, keep watching, keep supporting us.